Hello everyone, welcome to our YouTube channel इस वीडियो में हम देखेंगे Debook Total in Tally RP9 Tally में डिस्पले में Debook के अंदर आपको आपके certain period के लिए आपके transactions आपको so होते हैं उसमें अगर आपको आपके transaction का total value भी देखना हो तो आप ये function यूज़ कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको Tally के अंदर आपके TCP फाइल लोड करनी होगी यह हमारा एक add-on feature है तो उसके लिए TCP फाइल लोड करने के लिए आपको जाना है वर्जन इन अप्डेट्स में उसके बाद F4 Manage Local TDL इस function के अंदर जाएंगे यहाँ पे Load TDL Files on Startup इस function को Yes करके यहाँ आपके TCP फाइल जहां भी रखी है उसका path डालना है और इस window को Accept कर लेना है उसके बाद आपके TCP फाइल की functionality को Enable करने के लिए हम F11 Features के अंदर जाएंगे उसके बाद हम Add-ons Feature F6 के अंदर जाएंगे यहाँ पे Enable Daybook Total यह option को हमें Yes करना है और इस window को Accept कर लेना है इसके बाद हम Simply डिस्प्ले के अंदर जाते हैं यहाँ से Daybook में जाते हैं तो यहाँ पे नीचे हमें Amount Total 100 करेगा कि हमारा debit amount कितना है और credit amount कितना है तो इस तरह से आप यह function यूज़ कर सकते हो Tally में I hope आप सबको यह वीडियो पसंद आया होगा इस तरह के और वीडियो देखने के लिए आप प्लीज हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी डीटेल्स के लिए आप हमें दिये हुए नमबर या फिर इमेल आईडी पे contact कर सकते हैं Thank you so much for watching the video